Hello everyone, I am chartered accountant and company secretary Pavan Gahukar और आज आईसीएसआई ने, हमारे इंस्टीट्यूट ने एक धमाका दिया है कि हमारा एग्जाम CS EET का 29 August 2020 को कंडक्ट होगा। Yes, this is no fake news, this is a proper announcement जो 5th August 2020 ICSI ने दी है, ठीक है। और कंपनी सेक्रेटरी की एग्जीक्यूटिव एंट्रेंस टेस्ट का एग्जाम 29 August 2020 को कंडक्ट होगा और कोविड के कारण आपको एग्जाम सेंटर्स नहीं मिल पाएंगे। कोविड के कारण आपको एग्जाम सेंटर्स नहीं मिल पाएंगे। तो अच्छी बात यह है कि ये एग्जाम आप अपने घर से देंगे, लेकिन इसके लिए कुछ रिक्वायरमेंट्स है, ठीक है। और ये जो सारा है, ये जो सारा सेशन है, ये रिमोट प्रॉक्टर्ड मोड से लिया जाएगा। आईसीएसआई का कोलैबोरेशन है टाटा कंसल्टेंसी सर्विस के साथ, उनके साथ मिलके उन्होंने ये मोड बनाया है जिसकी हेल्प से एग्जाम ली जाएगी। तो आप अपने घर पे एग्जाम दे पाओगे, आपको सिर्फ एक लैपटॉप की जरूरत पड़ेगी और इंटरनेट की जरूरत पड़ेगी, वो आपको अरेंज करना है। सारी चीजें अभी मैं आपसे अगले 10 मिनट में डिस्कस करता हूं, ठीक है। Alright guys, so it is informed that the first Company Secretary Executive Entrance Test shall be held on Saturday, the 29th August 2020. On account of COVID-19 pandemic, the Council of the Institute has decided to conduct first CS EET on 29th August. CS EET shall be conducted through remote proctored mode. Remote proctored mode ये एक सॉफ्टवेयर होता है जिसके थ्रू आपका एग्जाम कंडक्ट किया जाएगा instead of conducting the same from test centers. तो आपका एग्जाम सेंटर्स के थ्रू एग्जाम नहीं होगा। Candidates are allowed to appear the test through laptop और डेस्कटॉप, ओके, फ्रॉम होम, या फिर आपके लिए जो कन्वीनियंट प्लेस है, ठीक है, आप अपने घर से या अपने घर के पास कोई लाइब्रेरी होगी वहां से, जहां पे शांति है वहां से आप एग्जाम दे पाओगे। Candidate shall not be allowed to appear through smartphone और टैबलेट। टैबलेट से आप अपीयर नहीं कर पाएंगे, आपको मैंडेटरीली लैपटॉप, आपको मैंडेटरीली लैपटॉप जिसमें कैमरा हो, जिसमें वेबकैम हो या फिर वेबकैम अलग से लगा लो उसको, आपको वैसा लैपटॉप अरेंज करना पड़ेगा या आपके पास होना चाहिए। अगर है तो बढ़िया है, अगर नहीं है तो आपको वो लैपटॉप अरेंज करना पड़ेगा, बोरो करना पड़ेगा। इतनी पहचान तो होगी तुम्हारी कि आपको कोई एक लैपटॉप तो जरूर दे देगा। In the view for remote proctored mode, ठीक है, क्योंकि हम लोग एक्स्ट्राऑर्डिनरी सर्कमस्टांसेस में एग्जाम ले रहे हैं, सॉफ्टवेयर के थ्रू एग्जाम ले रहे हैं, आपके घर से एग्जाम ले रहे हैं। वाइवा वोके आपका viva oral exam stands cancelled, but आपका एग्जाम उतने ही मार्क्स का है, सिर्फ आ, थोड़ा सा बाइफर्केशन बढ़ गया दूसरे सब्जेक्ट को लेके, ठीक है। Remotes for the first CET, ये जो वाइवा एग्जाम है आपका फर्स्ट सीईटी के लिए नहीं होगा, सब्सीक्वेंट सीईटी के लिए जैसे सिचुएशन बेटर होगी कोविड की शायद वो कंडक्ट होगा। The computer based MCQ of online test forming part of C-, CSEET shall remain the same as per the existing structure. Paper 4 shall carry a total of 50 marks, which will contain questions on current affairs, current affairs, presentation and communication skills. तो थोड़े से मार्क्स बाइफर्केट हो गए इन दोनों के बीच में, ठीक है, जिसमें पहले वाइवा के भी अलग से मार्क्स होते थे, अब इन दोनों में ये मार्क्स बढ़ चुके हैं। तो गाइस बिजनेस कम्युनिकेशन में 35 क्वेश्चंस थे और 50 मार्क्स थे। लीगल एप्टीट्यूड लॉजिकल रीजनिंग में 35 क्वेश्चंस थे, 50 मार्क्स थे। कुछ क्वेश्चन 2 मार्क्स के, like there will be 15 questions for 2 marks each and, uh, there will be 20 questions of 1 marks, 1 mark each. तो ऐसे मिला के 35 क्वेश्चंस रहेंगे आपके एग्जाम के लिए। हर एक, हर एक पेपर 50 मार्क्स का होगा, ठीक है। और वाइवा के जगह पे अब इनके प्रेजेंटेशन एंड कम्युनिकेशन पे 20 क्वेश्चंस रहेंगे 20 मार्क्स के, और करंट अफेयर्स पे 15 क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है, आ, 30 मार्क्स के। इस हिसाब से ये 50 मार्क्स अब डिवाइड किया गया है। The modus operandi and a mode of operation for conducting CSEET through remote proctored mode is given in an annexure attached herewith. नीचे हम लोग और पढ़ने वाले हैं। The eligible candidates are advised to plan for availability of laptop, desktop, technical requirement. कौन सी कौन से किस टाइप के लैपटॉप लगेंगे, कितना इंटरनेट स्पीड लगेगा, नीचे दिया हुआ है। आपके एडमिट कार्ड्स, आपका रोल नंबर वगैरह एग्जाम के 10 दिन पहले यानी अराउंड एटीन्थ नाइनटीन्थ अगस्त को आ जाएँगे। ओके, अब एग्जैक्टली क्या क्या टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स है, मोडस ऑपरेंडी क्या है एग्जाम का। एग्जाम आपको अपने घर से देनी है, ठीक है, आपको एग्जाम अपने घर से देनी है। तो काफी लोग ये सोच रहे कि अरे घर से देनी है ना, ऐसा घर से देनी है ना फिर तो तोड़ ही देंगे हम लोग। गाइस एक मिनट रिलैक्स, आपको एग्जाम घर से देनी है इसका मतलब ये नहीं कि आप चीटिंग कर पाओगे, ठीक है। प्रॉक्टर्ड, ठीक है, रिमोट प्रॉक्टर्ड मोड यानी क्या, रिमोट लोकेशन से, यानी वहाँ पे आपको जो वेबकैम, आपके कंप्यूटर में जो वेबकैम रहेगा उसके थ्रू आपके ऊपर निगरानी रखी जाएगी। आप ज्यादा इधर उधर नहीं बोल सकते। अगर आपके लिप मूवमेंट दिखने लगे कि ये क्वेश्चन का आंसर बता, आपने ऐसा किया, तो वो प्रॉक्टर्ड मोड आपको पकड़ लेगा। वो प्रॉक्टर्ड मोड आपको पकड़ लेगा कि हाँ भाई तुम कुछ ना कुछ चीटिंग कर रहे हो, या किसी और की आवाज आ रही, इसका आंसर डी है, इसका आंसर डी है, आपके अलावा किसी और की आवाज अगर आ जाती है तो आपका डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा एग्जाम से। तो आप चीटिंग नहीं कर पाओगे, ज्यादा खुश मत हो, ठीक है। Technical requirements at the end of candidates appearing C S E, C S E T through remote mode. Remote यानी फ्रॉम अ डिस्टेंस, यानी आप वो जो एग्जाम आपका कंडक्ट कर रहे हैं वो दूसरी जगह पे बैठे हैं, आप अपने घर पे बैठे हैं, फिर भी एग्जाम होगा। Candidate has to ensure that the following technical requirements should be available. आपके पास क्या-क्या होना चाहिए? पहले तो आपके पास ब्राउजर होना चाहिए, आपके पास मोजिला, फायरफॉक्स, गूगल क्रोम या माइक्रोसॉफ्ट एज, ये तीन ब्राउजर चलेंगे।
रैम 256 MB का रैम रहना चाहिए आपके डेस्कटॉप में एंड लैपटॉप्स में, और वन जीबी और अबव फॉर नोटबुक्स। आपके पास अगर डेस्कटॉप है तो कम से कम 256 MB, यानी जो प्रॉपर कंप्यूटर होता है पुराने जमाने का अगर है तो 256 MB का रैम होना चाहिए कम से कम। और अगर आपके पास, ठीक है, और अगर आपके पास नोटबुक कंप्यूटर्स है तो वन जीबी, ठीक है, जो एकदम पतले से कंप्यूटर्स होते हैं, लैपटॉप्स होते हैं, उनको नोटबुक्स कहते हैं। सबके पास होता ही है ऑलमोस्ट, इतना कॉन्फ़िगरेशन होता ही है। ग्राफिक कार्ड्स होना चाहिए आपके कंप्यूटर में मिनिमम 64 MB का, और ये भी सबके लैपटॉप्स में होता ही है आजकल। देन साउंड कार्ड होना चाहिए ना, आपकी आवाज उसमें, आप जो चीटिंग वगैरह करते हो, आपका माइक आपने शुरू रखना है, फुल वॉल्यूम पे शुरू रखने की आपको एडवाइस दी जाती है। देन माइक्रोफोन रहना चाहिए आपके पास जो, जो आप इंसर्ट कर पाओगे उस कंप्यूटर में। देन इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए आपका कम से कम 512 kbps, यानी ये बहुत ही बेसिक स्पीड है। आप सबके पास, आप सबके पास कम से कम 1 Mbps, 2 Mbps, 3 Mbps का स्पीड सबके पास रहता है आजकल, तो डोंट वरी, ये भी रिक्वायरमेंट सबकी फुलफिल हो जाती है। प्रोसेसर, आपका जो प्रोसेसर है 1 गीगाहर्ट्ज का होना चाहिए, मोस्टली सबके लैपटॉप्स की उतनी स्पीड, उतना प्रोसेसिंग पावर तो होता ही है। और यूपीएस होना चाहिए कि अगर बिजली चली जाती है तो, तो आपका एग्जाम बंद ना हो जाए बीच में, तो इस चीज की ध्यान देना है। देन सबको एक लॉगिन आईडी और पासवर्ड दिया जाएगा, टेस्ट की प्रोसेस, सबको एक लॉगिन आईडी और पासवर्ड दिया जाएगा जिसके थ्रू आप एग्जाम में लॉगिन करेंगे, ठीक है। हाँ, login credentials, remote proctoring, proctoring यानी ध्यान देना, the candidates appearing shall be remotely proctored. Proctored यानी आपके ऊपर पूरी नजर रखी जाएगी, आप चीटिंग नहीं करनी चाहिए। स्टूडेंट्स प्रोफेशनल एग्जाम में बंदे चीटिंग करके पास हो, ऐसा एक्सेप्टेबल नहीं होगा, ठीक है। Level at the beginning of each session the candidate undergoes a identity verification. हर कैंडिडेट का आइडेंटिटी वेरिफिकेशन होगा कि आपका फोटो और जो बंदा वो एग्जाम दे रहा है वो मैच होना चाहिए। अपना फिफ्थ स्टैंडर्ड का फोटोग्राफ मत अपलोड कर देना, नहीं तो मैच नहीं होगा आज चेहरा और फिर आपको डिस्क्वालीफाई कर देंगे। ऐसा हो सकता है ना कि आप मुझे ही बिठा दो एग्जाम देने के लिए, ठीक है पवन सर आप ही बैठ जाओ, ठीक है पूरे मार्क्स ले आना आप, है ना पवन सर, 200 में से 200 ले आना आप, नहीं होगा ऐसे, ठीक है, आपको खुद ही को बैठना पड़ेगा। आपका फोटोग्राफ टेस्ट होगा। Then candidate will need to display admit card and valid ID proof. Proctor will instruct the candidate to display the admit card for logging in the exam. वो जो प्रॉक्टर सॉफ्टवेयर है वो आपको बताएगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड सॉफ्टवेयर है, वो आपको बताएगा कि क्या करना है। आपको अपना आईडी प्रूफ, आधार कार्ड वगैरह वगैरह, पैन जो भी है वो आपको देना है। If the candidate is violating any rules during test or trying to adopt any unfair means, it will automatically collect data based on the above parameters, alert the online live proctor, यानी जो ऑनलाइन प्रॉक्टर है उसको बता देगा।
Focus on different window. अगर आप दूसरी विंडो ओपन करते हो, आपने अगर कंप्यूटर में कुछ दूसरी विंडो ओपन करने की कोशिश की, जैसे स्टूडेंट ने गूगल ही कर लिया, इसका आंसर क्या है, जैसे ही आपने गूगल ओपन कर दिया पकड़े जाओगे, डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। ब्राउजर नॉट सपोर्टेड, पुराना ब्राउजर नहीं यूज करेंगे, लेटेस्ट ब्राउजर आप डालोगे, अपलोड अप, अपडेट कर दोगे। वेबकैम इज डिसेबल्ड, काफी लोग क्या कर देंगे, अपने जो कैमरा है कैमरा के आगे ऐसा कुछ रख देंगे कि मैं दिखूं ना, ऐसा भी कर दिया आपने तो डिस्क्वालीफाई हो जाएँगे। आप उसको दिखते रहना चाहिए, तभी तो उसको पता चलेगा कि आप चीटिंग कर रहे हो या नहीं। Then face is not visible in the camera, ठीक है, एकदम ऐसा रुमाल वगैरह मास्क वगैरह बाँध के नहीं बैठ सकते आप, आपका फेस पूरे समय दिखना चाहिए। Several faces in front of the camera, आप भी आ रहे हैं, आपके दोस्त भी आ रहे हैं, आपके टीचर भी आ रहे हैं वहाँ पे, ठीक है, चलो इसको आंसर बताते हैं, नहीं चलेगा, आपसे एक से ज्यादा चेहरे आ गए उसमें आप disqualify. Microphone muted of its volume is low, then conversation और noise in the background and system has captured any background noise in आपने, ठीक है दीदी इसका आंसर क्या है, जल्दी देख के बता, मॉड्यूल में से जल्दी देख के बता, अरे वो पवन सर के नोट्स में से देखना, शायद 50 पेज नंबर पे देख, जल्दी देख बता आंसर, ऐसा आपने बोला, आपके माइक्रोफोन से प्रॉक्टर को पता चल जाएगा कि आपने चीटिंग करी है, पकड़े जाओगे। देन माइक्रोफोन म्यूटेड, अगर आपने माइक्रोफोन को म्यूट कर दिया तो भी ठीक है, तो भी आपको डिस्क्वालीफाई कर देंगे। Screen activities are not shared, candidate has stop screen share activity, आपको स्क्रीन शेयरिंग शुरू ही रखनी है ताकि वो देख पाए आपकी सिस्टम पे क्या कर रहे हो। आप दूसरा एडिशनल डिस्प्ले यूज कर रहे हो, नॉट अलाउड, आपको सिर्फ आपके स्क्रीन पे देखना है। आप ऐसा देखे, आप ऐसा देखे तो उसको सिस्टम आपको पकड़ लेगा, not allowed. Then proctor can chat with the test taker in the active live session, आपसे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड जो प्रॉक्टर है वो आपसे चैट भी करेगा। Proctor can communicate with the test taker via microphone and session saves photo of the test taker's face and periodic snapshot is taken on the taker's webcam and screen. Webcam आपका फोटो लेते रहेगा कि आप कुछ गड़बड़ तो नहीं कर रहे हो। Each session is finished after the test taker or automatically after the end of allotted time. All audio and video and text messages are recorded. ठीक है, आपको सारी, आपको सारी इंस्ट्रक्शन फॉलो करनी है। The issued, the issued face faced by the student during the test like no network, network disconnection due to Wi-Fi disable, no internet connectivity और पावर, पावर कट। अगर ऐसा होता है कि यार बिजली चलेगी, क्या करे, यूपीएस भी, यूपीएस की बैटरी भी खराब हो गई या फिर इंटरनेट बंद हो गया, होता है ऐसा। In such scenario, candidate will be allowed to log in again and continue from the last question attempted. Remote proctor shall keep tab on such instances and report आज, uh, all the such instances immediately. तो डोंट वरी, अगर गलती से अगर इंटरनेट कनेक्शन का इश्यू हो जाता है तो घबराना नहीं है। In case it is not feasible to resume examination immediately, the candidate shall examine within next 2 days with proper intimation and approval from the institute. Candidates may attempt a mock test of around an hour few days before the actual exam. इससे पहले आप जो, जो लैपटॉप अगर किसी से बोरो करते हो तो 5-6 दिन के लिए बोरो कर लेना और आप मॉक टेस्ट दे के देख लेना कि किस सिनेरियो में ये सब होता है। The mock test will be conducted for candidates to familiarize themselves with the remote proctoring process. Alright, so guys, that's it as far as the notification is concerned. और, uh, बस ये बेसिक इंस्ट्रक्शंस थी आपके लिए।
काफी लोग ये सोचते हैं कि अरे यार मुझे तो आज ही पता चला है कि अगस्त में एग्जाम है। गाइस रिलैक्स। मुझे लगता है अगर आपको अगर आपको ये लगता है कि आपके पास 25 दिन का समय है और ये 25 दिन का समय कम है तो आपको गलत लगता है, ठीक है। आप ये एग्जाम अभी से भी अगर आप पूरी निष्ठा से पढ़े तो आपका करिकुलम भी क्लियर हो जाएगा और आपका रिवीजन भी अच्छे से हो जाएगा और एक दो मॉक टेस्ट देने के बाद आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ जाएगा। I feel there is nothing to worry about. I feel all the students in India can take it as a challenge. तो वैसे भी तुम लोग एग्जाम जुलाई में देने वाले थे, अब अगस्त में दे रहे हो, तो मुझे नहीं लगता it will make much of the difference. 25 days is a lot of time to make a comeback. अच्छे से मॉड्यूल पढ़ो, अच्छे से जो भी आपके क्लास टीचर्स ने, आपकी ट्यूशन क्लास वाले टीचर ने आपको जो नोट्स प्रोवाइड किए होंगे, अगर वो थरोली गो थ्रू करो, you will qualify this exam. Covid के पीरियड में अगर तुमने ये प्रीपोन की हुई एग्जाम या फिर शॉर्ट पीरियड में रखी हुई एग्जाम को क्वालिफाई कर लिया तो guys you will be proud of yourself all the while throughout your life कि मैंने एक अपॉर्चुनिटी आई है, मैंने उसको जाने नहीं दी। मुझे ऐसा लगता है ये एग्जाम जो एकदम से, ठीक है, शॉर्ट नोटिफिकेशन में आपको लिया जा रहा है, मुझे लगता है ये थ्रेट नहीं है, ये अपॉर्चुनिटी है। So guys I wish all the students all the very best. Confident रहो, थोड़ी डिफिकल्टी आएगी जरूर, I understand, but I still feel you can still make it big. I wish you all the best. This is Pawan Gahukar signing off for the day. All the best for your exams. Do well. Bye bye.